केंदर सरकार के मंत्रियों और कृष्य सुधार कानून का विरोध कर रहे 35 किसान संगठन के बीच मीटिंग हुई 36 गंटे चली मीटिंग में किसानों ने अपनी मांगे रखी क्रिशी सुधार कानून को लेकर अपनी आशंकाओं को पोइंट तो पोइंट केंदर सरकार के सामने रखा साहे तीन घंटे चली मीटिंग में अभी कोई समाधान नहीं निकला गुरुवार को एक बार फिर किसान और केंदर सरकार के बीच चौथे राउंड के मीटिंग होगी किसानो को और केंदर सरकार के आशंकाओं को दूर करना साहती है किसानों को अब चौथे राउंड की मेटिंग का इंतजार है तब तक दिल्ली में किसानों का अंदोलन जारी रहेगा हम ऐसे नहीं जाएंगे हांसे हमारी लड़ाई और भी आगे जाएगे जो संगर्श है इसको और इंटेंसी भाई करेंगे अगर सकार जुकेगे नि मनेंगे नि और इंटेंसी भाई करेंगे और लोग आएंगे और आप देखो दो चार दिन के अंदर जो दिल्ली है ना इसके तमाम बॉर्डर सील हो जाएगे किसानों ने दिल्ली के तीन अलग-अलग बॉर्डर पर डेरा डाल रखा है दिली के घाज़ेपूर बॉर्डर पर किसानों ने ट्रैक्टर से बैरिकेडिंग को तोड़ने की कोशिश भी की थी किसानों ने हंगामा भी किया लेकिन पुलिस के समझाने से किसान मान गए थे दिल्ली के घाजीपूर बॉर्डर पर किसानों को सपोर्ट करने धीम आर्मी के चीफ चंदर शेकर रावन भी पहुंचे थे किसानों ने दिली की घेरा बंदी कर रखी है दूर दूर से आंदुलन में पहुंचे किसान महीनों का राशन पाने लेकर आए हैं ठंड में भी सब ही खुले आसमान के नीचे डटे हुए हैं गाडियों के पीछे बनाए गए अस्थाई तंबूओं में रह रहे हैं तो कुछ सड़क पर ही रात गुजारने को मजबूर हैं किसान मुसीबते उठाने के लिए तैयार हैं उनका कहना यही है कि जब सरकार जुकेगी तभी आंदुलन खत्म होगा दिली के चिक्री बॉर्डर पर किसान आंदुलन में अलग-अलग रंग देखने को मिले कुछ नौजवान गीत संगीत के जरिये किसानों की मांगों को सरकार तक पहुँचा रहे हैं वही कुछ किसान संगीत के माध्यम से अपनी मांग उठा रहे हैं किसान आंदुलन में सुर है, संगीत है तो खाने पीने का भी पूरा इंतजाम है आंदुलन सेंटर पर 24 घंटे लंगर चल रहा है किसानों को ठंड से बचने के लिए गर्म चाय दी जा रही है मिठाई बांटी जा रही है, दो पहट और रात का खाना मुफ्त में बांटा जा रहा है किसानों के आंदुलन को देखते हुए दिल्ली पिलिस ने ट्रैफिक को लेकर नई एडवाईजरी जारी की है लोगों को सलहा दी गई है कि दिल्ली नॉइडा को जोणने बाली चिल्ला बॉर्डर पर न जाएं फिलाल इस रास्ते को बंद कर दिया गया है इसके बजाए लोगों से कहा गया है कि वो नॉइडा आने के लिए नैशनल हाईवे 24 और D&D का इस्तेमाल करें साथ ये अक्षरदा मंदिल से लेकर चिल्ला सीमा तक का रास्ता भी फिलाल बंद रहेगा उदर टिकरी जड़ोदा सीमा को भी फिलाल ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है और हर्याना के लिए धरौला, कापस हेडा, रजोकरी, बिजवासन, पालम बिहार के रास्ते से आए जाएं आंदोलन का सबसे ज़्यादा असर सिंगू बॉर्डर पर पड़ा है जहां लगातार साथ विलिन सब कुछ ठप है किस्यान यहाँ पर डटे हुए है, साथी दोनों राज्यों को जोनने वाले कई छोटे रास्ते भी ठप है ट्रैफिक को मुकरवा चौक और दूसरे खुले रास्तों की तरफ भीजा जा रहा है